बोला पंद्रह दिसंबर से बंद है। मैं अगर अपनी अपनी आईडी को ओपन कराता हूँ तो मुझे दो हज़ार रुपये देने हैं, अगर जल्दी कराता हूँ तो। कंपनी का वेट करूँगा कब तक करेगी कोई इशू नहीं है, फिर भी बंद है, पंद्रह दिसंबर से बंद है। अगर मैं कराने जाता हूँ तो मुझे दो हज़ार रुपये देने हैं उसी एजेंट को, किसी कोई भी एजेंट हो, ठीक है, मेरी सिटी के अंदर। अगर मैं उसको दो हज़ार रुपये देता हूँ वो मेरी आईडी ओपन करा देगा। हेलो दोस्तों, good morning guys, welcome back to my new blog. और आज के इस नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आज के इस ब्लॉग में अगर आप भी कोई गलती करते हैं, ऐसी वाली गलती करते हैं तो आपको भी नुकसान उठाना पड़ेगा, टाइम वेस्ट करना पड़ेगा, आपका दिन खराब होंगे एक हफ्ते दो हफ्ते, क्योंकि ऐसी गलती आप लोग कर लेते हो। क्यों कर लेते हो? क्योंकि आपके अंदर होता है थोड़ा सा लालच। लालच मैं काफ़ी सारी वीडियो के अंदर बोलता हूँ, अगर आप लालच करोगे ना तो आपके दिन खराब होंगे, आपके साथ कुछ भी हो सकता है। लालच एक बहुत बुरी बला होती है। तो दोस्तों आज के अंदर मैं थोड़ा सा आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ और जो भाई के ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ अगर वो देख रहे हैं तो ऐसा मत समझना कि भाई आसिफ भाई ने आ, मतलब इस चीज़ को आ, मतलब सीरियसली लिया और ऐसा कुछ आ, मतलब गलतफहमी मत मारना, अपने माइंड के अंदर ऐसी कुछ मत डालना। तो दोस्तों क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है सारा कुछ बताने वाला हूँ आज के ब्लॉग के अंदर। ब्लॉग अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर देना। तो दोस्तों आज का ब्लॉग कर लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मेरे पास एक भाई का फ़ोन आया था। फ़ोन में क्या था कि आ, मतलब आज और परसों के दिन फ़ोन आया था, मतलब होली के एक दिन पहले शाम की टाइम। तो अगर ये चीज़ है ना, मेन पॉइंट क्या है ना, जैसे आप कोई गाड़ी ले रहे हो, आपके पास गाड़ी आ गई, फिर आप सोचो कि हमारे यहाँ पे जो ola uber की ऑफिस होती है, अटैचमेंट होती है, वेंडर होते हैं, एजेंट होते हैं, इनके पास गाड़ी ना लगाने की वजह से अपने पास खुद अपने आ, मतलब ऑनलाइन प्रोसेस करके खुद ही गाड़ी लगा लें तो क्या गाड़ी लग सकती है, हमारा टाइम वेस्ट होगा क्या नहीं होगा, तो उसी के ऊपर मैं बताने वाला हूँ। आज का ब्लॉग है उसी के ऊपर। अगर जो भाई गाड़ी ले रहे हैं वो सोच रहे हैं कि हम एजेंट के पास ना जाने की बजाय खुद ही गाड़ी लगा लें और जो चार्जेस लिए जाते हैं उनको बचा लिया जाए। तो इसमें क्या होता है ना, मैं सारा कुछ बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। आप लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। आपको किन किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा, कितना टाइम वेस्ट करना पड़ेगा वो भी बताऊंगा। और आपके मगज में अगर आती है ये चीज़ तो ठीक है, बाकी नहीं आती तो आपकी चीज़ है। दोस्तों मैंने इसके ऊपर एक पहले एक महीना पहले वीडियो बनाई थी, आपको मैं दिखाऊंगा, इसके ऊपर ही पूरी टोटल वीडियो थी जिन, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते नहीं हैं और न देखने की वजह से ही ये प्रॉब्लम आती है। तो मैं आपको ये वाली वीडियो दिखा रहा हूँ, मैंने एक महीने पहले अपलोड की थी इसके वेंडर के बारे में, क्या वेंडर होता है, मतलब क्या एजेंट होते हैं, किस तरीके से गाड़ी लगाई जाती है। ये वाली वीडियो आपने देखी होगी, नहीं देखी होगी। इस वीडियो के अंदर छः सौ तैंतालीस लोगों ने सिर्फ वीडियो को देखा है। तीन मिनट सैंतालीस सेकंड की ये वीडियो रीच हुई है खाली। तो आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मतलब आप जो भी जानना चाहते हैं अपनी मर्जी से वो चीज़ ठीक है, बट कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, आप अगर मुझ पर ट्रस्ट करते हैं कि मेरी वीडियो पे ट्रस्ट करते हैं, आपको जो इन्फॉर्मेशन मैं शेयर करता हूँ वो दिल से शेयर करता हूँ, ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको शायद आपका मतलब दोस्त फ्रेंड आपको कोई भी शेयर नहीं करता होगा, जो चीज़ मैं शेयर करता हूँ आपके साथ। तो इस वीडियो के अंदर आपने देखी नहीं, ना देखने की वजह यही है, आप जो गलतियां कर बैठते हो, आपको परेशानियां खड़ी होती है, वो चीज़ यही होती है क्योंकि आप वीडियो रीच नहीं करना चाहते। मेरी मत देखो, किसी की और की देख लो, दूसरे की देख लो, पर जो भी वीडियो देखो ऐसा सोच के देख लो, हाँ इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन मिले जो हमारे काम आ सकती है, या काम आएगी, आज नहीं आएगी तो कल आएगी, कब आएगी, आ सकती है, जरूर आएगी। तो वो सोच के अगर आप वीडियो देखोगे ना, तो आगे अगर जो भी इन्फॉर्मेशन आपके लायक होगी, आपके मतलब की होगी, तो वो आप उस चीज़ से पहले से ही मतलब सतर्क रहोगे, आपके साथ वो चीज़ नहीं होगी। तो ये चीज़ें होती है, बाकी देखना नहीं देखना वो सारा कुछ आपके ऊपर डिपेंड होता है। तो दोस्तों मैं बता दूं, एक होली के एक दिन पहले मेरे पास एक भाई का फ़ोन आया था। अगर भाई वो देख रहा हो तो आप ये चीज़ का बिल्कुल भी बुरा मत मानना, ठीक है। उसके लिए अगर बुरा लगे तो उसके लिए सॉरी। तो मैं काफ़ी सारे भाइयों को ये चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर वो भी जैसे आपने गलती की, वो अगर और भी कोई गलती कर रहा है तो ये चीज़ ना हो। तो दोस्तों भाई का फ़ोन आया था होली के एक दिन पहले। भाई ने बोला मैं एक हफ्ता पहले मतलब 28 तारीख को मैंने गाड़ी को आ, मतलब 28 फरवरी में गाड़ी ऑनलाइन मैंने प्रोसेस किया और आज 10 दिन जैसे हो गए, मतलब एक हफ्ते के ऊपर हो गया और अभी तक मेरी गाड़ी मतलब ओला के अंदर रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है। तो मैंने बोला आ, भाई आपने मतलब एजेंट थ्रू लगाई है क्या, आपने खुद ऑनलाइन लगाई है क्या, मतलब क्या किया है? तो बोला भाई मैंने ओला में, उबर में और जो रैपिडो है उसके अंदर मैंने खुद ही मतलब अपने पास से गाड़ी लगाई है, ऑनलाइन प्रोसेस करके गाड़ी को लगाया है। तो मैंने कहा आपने आपकी सिटी के अंदर कोई एजेंट या ola uber की तरफ से कोई बंदा ये काम नहीं करता है क्या? तो बोला करते हैं, पर वो एक गाड़ी मतलब एक उसमें अटैच करने के लिए पाँच सौ रुपये मांग रहे थे, मतलब पाँच सौ रुपये ओला के, पाँच सौ रुपये उबर के अंदर और पाँच सौ अंदर और उसके अंदर रैपिडो के अंदर। तो मैं बोला ये चीज़ दे देना चाहिए आपको, अगर पाँच सौ रुपये आपने आ, मतलब दे दिए होते तो मतलब आपने मतलब पाँच सौ रुपये से ज़्यादा आप अर्निंग कर चुके होते। क्यों? माना अगर वो बंदा पाँच सौ रुपये ले रहा है, अगर आगे चल के कभी भी कुछ भी इशू आता है तो वही बंदा आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करेगा। आप सबसे पहले आपकी जो प्रॉब्लम है ना, अब अगर आप किसी अपनी सिटी के अंदर किसी एजेंट थ्रू, वेंडर थ्रू, जो भी ola uber की तरफ से जो वेंडर बिठाए जाते हैं, एजेंट बोलो जो भी बोलो आप, उनके थ्रू आप गाड़ी लगाते हैं, आगे चल के कोई भी प्रॉब्लम होती है, कुछ भी इशू होते हैं तो वही लोग सही करने वाले हैं, ये चीज़ को मान लो। अगर आप अपनी तरफ से ऑनलाइन प्रोसेस करते हैं, अगर आगे आगे चल के उनको जैसे आपने फ़ोन करके पूछा, उन्होंने पैसे बता दिए, फिर वो है ना चीज़ उसको ध्यान में रखते हैं, फिर आपसे मतलब सौ की जगह पाँच सौ मांगेंगे, पाँच सौ की जगह दो हज़ार मांगेंगे, ऐसा भी होगा, ये चीज़ मान लो, क्योंकि आपने अपना काम खुद ऑनलाइन किया। तो भाई के साथ क्या हुआ ना, आठ से दस दिन ख़राब किए और अभी तक गाड़ी रजिस्टर्ड भी नहीं हुआ। अगर आप भी ऐसा कुछ कर रहे हैं तो आपका भी ऐसा ही कुछ होगा। इसमें क्या होता है मैं आपको बता दूं, चाहे ola हो, uber हो, रैपिडो हो, किसी के पास जो लोग एजेंट लोग होते हैं ना, वेंडर लोग होते हैं, जो गाड़ियों को अटैचमेंट करते हैं ना, उनके पास कंपनी एक रजिस्टर्ड कोड देती है जिसके थ्रू वो पेपर अपलोड करते हैं। तो उनके कोड के हिसाब से वो पेपर पेपर जो भी डॉक्यूमेंट होते हैं ना वो आ, मतलब बेंगलोर या जहाँ जहाँ मेन ऑफिस होती है वहाँ पे भी जाते हैं, वहाँ पे चेक होने के बाद आपको उनको हिसाब से अप्रूवल दिया जाता है। अगर आप उनके थ्रू गाड़ी लगाते हैं ना, मैं तो मैंने भाई को बोला कि आप भाई अगर गाड़ी लगा देते हैं तो जैसी गाड़ी जाते हैं ना, पेपर डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद है ना, आपकी आईडी है ना बहुत से बहुत से टाइम, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम है ना, एक घंटे में मतलब पेपर अपलोड किया और एक घंटे में आपकी आईडी चालू हो जाती। और आप आठ से दस दिन हो गए आप बैठे हैं बिना काम के, गाड़ी भी आपकी रखी हुई है और आठ से दस दिन में है ना पाँच से दस हज़ार रुपये का भी काम कर लेते हैं। अगर आप पाँच सौ रुपये डाल देते तो दस हज़ार रुपये का काम मतलब हो ही जाता आपका एक हफ्ते के अंदर। इतना तो कर ही ले सकते हैं, नॉर्मल काम बता रहा हूँ मैं। तो भाई के मगज में बोला बोला यार आसिफ भाई आपने बहुत मतलब सही बात बताई, एक हफ्ता मेरा ख़राब हो गया और अभी भी कुछ हो नहीं रहा, तो अभी मैं क्या करूँ? तो मैंने बोला भाई अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है, अभी चले जाओ, पाँच सौ ले रहा है दे दो। क्योंकि अभी क्या हो गया है ना, वेंडर जो ola uber की तरफ से पहले जो ऑफिस हुआ करते थे तो उनको कंपनी सैलरी प्रोवाइड करती थी। अभी कुछ जगह मिलती है, कुछ जगह नहीं मिलती है, जहाँ पे ola uber की तरफ से जो है वो आपसे कोई चार्जेस नहीं लेते हैं। पर जहाँ नहीं है, मतलब खुद खाली मतलब टेंडर की तरफ से ऐसे बैठे हुए हैं, उनको एक कोड दिया जाता है, वो अपने कोड के हिसाब से आपकी गाड़ियाँ को अटैचमेंट करते हैं। तो वही चार्जेस लेते हैं, मतलब पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये, वो अपनी मेहनत का मतलब बैठे हैं, टाइम वेस्ट कर रहे हैं, गाड़ी का पेट्रोल का उनका भी एक मतलब वो काम है, तो अपना काम करने के वो चार्जेस लेते हैं। तो अगर इन छोटी छोटी चीज़ों में आप लालच करोगे, ऐसा भी नहीं है लालच वो चीज़ होती है, तो ये भी एक लालच होता है। जैसे कि भाई ने पाँच सौ रुपये बचाने के चक्कर में दस दिन खराब कर दिया और अपना टाइम भी वेस्ट किया और जो कमाने वाला था वो भी टाइम गया था। मतलब अगर पाँच सौ रुपये डाल दिए जाते, मेरा कहने का मतलब ये था, अगर पाँच सौ रुपये दे दिए जाते तो दस हज़ार रुपये का मैक्सिमम काम कर लिया जाता और दस दिन खराब भी नहीं होते। और अब बंदा अगर आप नहीं जा रहे हो तो भी आपके दिन आगे जाके खराब होने वाले हैं। तो आप में से भी अगर कोई बंदा सोच रहा हो कि मैं ऑनलाइन प्रोसेस कर लूँ, रजिस्टर नहीं होता है, मेल आईडी रजिस्टर नहीं होती है, काफ़ी सारे भाइयों के कॉल आते हैं मेरे पास, मैसेज आते हैं, डीएम आते हैं कि मेरी मेल आईडी रजिस्टर नहीं हो रही है। मैं उनको सबको यही बोलता हूँ भाई ये सब झमेला छोड़ के ना सीधा आप ऑफिस पे चले जाओ, तुरंत रजिस्टर हो जाएगी, गाड़ी अटैच हो जाएगी। क्योंकि उनके पास एक कोड होता है जो कंपनी देती है और इसके लिए ही आपकी गाड़ी जो रजिस्टर होती है ना, मेल आईडी रजिस्टर नहीं होता है, कभी मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं होता है। वो मेन पॉइंट यही है, क्योंकि वो कंपनी मतलब ola uber यही चाहती है कि हमारे जो वेंडर बैठे हैं आप उनके पास जाएं, गाड़ी अटैचमेंट कराएं, गाड़ी कैसी है, वो गाड़ी के फोटो वोटो सारे कुछ डालते हैं, क्लियर करते हैं और उनका एक कोड होता है, उसके हिसाब से गाड़ी की अटैचमेंट होती है। आप अगर जाएंगे वहाँ पे आप तो गाड़ी अटैच हो जाएगी तुरंत, टाइम वेस्ट बिना किए, जो भी आपके टाइम खराब होते हैं वो।
बाकी मर्जी आपकी है क्या नहीं है। मैंने सोचा इसके ऊपर एक ब्लॉग बना दूँ। अगर कोई भाई भी अगर आ, ऐसी गलती करता है, जैसे पाँच सौ चार सौ रुपये बचाने के लिए अपना टाइम वेस्ट करते हैं, एक हफ्ता दो हफ्ता ख़राब कर रहे हैं, तो मैं उनको कहूँगा भाई आप सीधे अपने ola uber के ऑफिस पे चले जाओ, जो भी हैं एजेंट लोग बैठे हैं वहीं बैठे हैं। आप अपना खुद का ऑनलाइन प्रोसेस करने के बजाय टाइम वेस्ट ना करें, सीधे चले जाएं, जो पाँच सौ रुपये लगेगा, क्योंकि आपको काम करना है, ola uber से ही पैसे कमाने कवर हो जाएंगे, चाहे तो हज़ार पाँच सौ रुपये जो भी ले रहे हैं लेते हैं। अगर मेरी आईडी बंद हो गई है, मैंने आपको अभी से बोला पंद्रह दिसंबर से बंद है, मैं अगर अपनी अपनी आईडी को ओपन कराता हूँ तो मुझे दो हज़ार रुपये देने हैं, अगर जल्दी कराता हूँ तो। कंपनी का वेट करूंगा कब तक करेगी कोई इशू नहीं है, फिर भी बंद है, पंद्रह दिसंबर से बंद है। अगर मैं कराने जाता हूँ तो मुझे दो हज़ार रुपये देने हैं उसी एजेंट को, किसी कोई भी एजेंट हो, ठीक है, मेरी सिटी के अंदर। अगर मैं उसको दो हज़ार रुपये देता हूँ वो मेरी आईडी ओपन करा देगा। तो ये चीज़ें होती हैं, अगर मैं जब तक नहीं करा रहा हूँ तब तक आईडी मेरी चालू नहीं हो रही है, समझ रहे हैं ना ये चीज़। आप जिस दिन मैं दो हज़ार दे दूंगा उस दिन मेरी आईडी चालू हो जाएगी। तो कंपनी के तरफ से कब चालू होगी, छः महीने में होगी, आठ महीने में होगी या फिर एक साल के बाद होगी। तो ये चीज़ें होती हैं, आप समझ लो, जान लो, ज़रा कुछ सीधे क्लियर है। अगर व्लॉग अच्छा लगेगा तो आप लाइक करके जरूर जाना, अगर कुछ मिस एंडिंग है तो मुझे कमेंट करना ना, या फिर इंस्टाग्राम पे डीएम कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी है, वहाँ पे आप मुझे डीएम कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का ब्लॉग इतना ही था। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों तक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय।